प्रीपोजिशन एक ऐसा टॉपिक है जिसे कितना भी पढ़ लो तब तक यह बिलकुल अधूरा है जब तक आपको फिक्ट प्रीपोजिशन का नॉलेज नहीं मतलब जितना मैंने आपको पढ़ाया चार पांचे दिन की किलास में उस में से आपको मुस्किल से 30% काम करेगा व प्र्श मेंभी प्रीपोजिशन को नहीं पढ़ते तो हम प्रीपोजिशन के पाइट को कभी बहुत अच्छे से सॉल्व ना का सकते हैं गलति realize य Turkish प्रीपोजिशन होता क्या है यहां लॉजिक काम नहीं करता है और मीनिंग भी काम नहीं करेता जैसे हम यहां पर बहुत ही topics में, एक तो overall grammar में ही है, दूसरा साथी साथ अगर हम gaping या comprehension जैसे part को करते हैं, तो बहाँ पर भी preposition काई बहुत important रॉल है, सबसे पहले शुरू बात करेंगे कुछ words से, जैसे हमने पहला word लिया यहां abide, तो आपको हमेशा abide के साथ में preposition लगाना by, abide का मतलब क्या है, किसी चीज़ को follow करना, यहीं कि मानना, तो abide के साथ हमेशा preposition क्या लगाते, by लगाते, abide by, जैसे you should abide by the rules, you should abide by the traffic rules, आपको traffic rules का पालन करना चाहिए, ऐसी word है, addicted, addicted, बहुत important word है, addicted के साथ में to आएगा, जैसे आप कह सकतो, he is addicted to affirm, he is addicted to church, तो यहां addicted का मतलब क्या होगा, आदी होना, किसी चीज़ का आदी होना, या फिर किसी चीज़ की लट लग जाना, वो भी बुरी चीज़ों के लिए यूज होगा, तो addict के साथ, आप हमेशा preposition कौन्छा लगाओगे, to लगाओगे, ऐसे एक वर्ड आपने पढ़ाओगा, अफरेड, अफरेड का मतलब होता डरना, और अफरेड के साथ fix me position है, आफ, आफरेड आफ आपने पढ़ाओगा, तो अफरेड के साथ क्या लगाओगे, आफ, जैसे he is afraid of dogs बै किस से डरता है कुटों से डरता तो आप afraid के साथ off लगाएंगे नेश्ट वर्ड है accused accused के साथ भी आपको off लगाना है accused का मतलब होगा किसी चीज़ से आरूपित होना accused के साथ भी preposition के आएगा off तो ध्यान लगा है accused के साथ off अपरेट के साथ भी off ऐसी मैंने आपको इक और बर्ड पढ़ा था डाय का मतलब मरना और यहां पर ध्यान देंगे डाय के साथ off लगाएंगे अगर कोई वेक्टी डिजीज बीमारी से फिरित होके मरता है और यहां फ्रॉम भी आएगा अगर कोई वेक्टी एनी अधर रीजन से मरता है कोई अन्य रीजन से जैसे मैंने आपको एक एक एक्जामपल दिया था जैसे यहां सुनो he died खालिस्थान कॉलिरा तो आप लेकोंगे he died of कॉलिरा लेकिन अगर मैं लिक दूँ रिया डाइड खालिस्थान इस्ट्रेस तो आप लिकोंगे रिया डाइड फ्रॉम इस्ट्रेस इसी के साथ आपने एक बर्ड सुना होगा बहुत प्यारा वर्ड है एग्री अगर एग्री का मतलब हम समझते सहमत होना अगर हम बैक्ती से सहमत है किस से बैक्ती से सहमत है तो एग्री के साथ बिद आएगा अगर आप परसन से सहमत है लेकिन अगर आप एग्री के साथ में टू लगा होगे कब जब आप किसी के प्रपोजल से सहमत है प्रिस्ताओ से सुना होगा angry बहूत च्चा word एंग्री का मतलब नाराज होना अगर आप इटी से नाराज है तो बिद किसी की तरह है person अगर आप angry किसी के प्रिस्थाव से नाराज है तो फिर वही concept to FRE rpposition और इसमें एक चीज़ और ध्यान दें अगर आप किसे नाराज हैं किसी के behavior से तो आपको लगाना है act तो यह आपको एक कुछ pre-position से जिनको ध्यान रखना है ठीक है अब next word देखो recover, recover के साथ में हमें क्या लिच करना है from जैसे अगर आपने सुना हो he is recovered या he recovered आपने लिखा he recovered space illness तो यह अपनी illness से recover हो गया, सही हो गया तो he recovered from his illness आएगा, next word prevent, prevent के साथ में भी pre-position fix है prevent के साथ भी from आता, जैसे the policeman prevented me from going there पुलिस वाले ने मुझे बहा जाने से रोका, next word assembled, अभी आपने के example बनाया था assembled के साथ हमेशा off लगाते, जिसका मतलब होता सर्मिंदा होना तो आप अपनी हरकतों पर अगर सर्मिंदा है तो फिर आप क्या लगा दो भाई, off लगा दो, वो तुम्हें बिल्कुल लाज नहीं आती तो वर कुछ भी लगा दो अपने के साथ क्या लगाते, off इसका मतलब होता स्वाकीन होना और आप और हम सभी किसी ना किसी चीज के स्वाकीन, एक मूवी आई थी स्वाकीन उसमें तीन एक्टर थे, बुड़ा था, सब के सब सालिब बदमास थे, सब स्वाकीन थे फालतू की चीज़ों के जैसे अगर मैं कहूँ, I am fond of reading English, I am fond of reading books, I am fond of playing games, यह टीवी का स्वाकीन है, तो आप कह सकते हो, I am fond of watching टीवी, ठीक है, तो जिस चीज़ के भी स्वाकीन है, font के साथ भी क्या लगाएंगे, off लगाएंगे, खुद बहतरी बड़ देखो, क्या लिखा, c, o, m, p, l, y, comply के का ओबे करना, पालन करना, comply with, ऐसे ही आपने word पढ़ा होगा, r, e, l, y, क्या लिखा, one, relay का मतलब होता है, किसी चीज़ पर निर्भर होना, तो relay, one, ठीक है, यह बहुत important topic है, बस आप इन words को ही मात पढ़ लो, इन words से आपकी मालू 70% समस्या खत्म होगई, प्री पोजिशन की पर, जो गाइस इस वीडियो को यूटूब पर देख रहे हैं, उन लोगों से मैं पहले कहना चाहूंगा, कि पहले आप इसके आगे का जो वीडियो है, पहला वीडियो, दूसरा वीडियो, तीसरा वीडियो, आप उसको देख लीजे, ताकि आपको यह concept बहुत आसानी से अस समझ में आजा, और कहीं दिक्कत ना हो, आगे बढ़े हैं, रिले के साथ क्या लगाएंगे, और लगाएंगे, अभी आपने एक वर्ड पढ़ाता है, एपली केवल, एपली के लिए क्या लगाया था, एपली के लिए क्या होता, किसी चीज़ के, जैसे आप, मैंने कहा, you are applicable which is based on this job. आप इस जोब के योग नहीं हैं. एपली केवल है. इलेजिबिल टी को बताता है. एपली केवल टू आएगा. और इसे एपली केवल टी केवल टी के एक बर्ड आपने पड़ा होगा, इनवाइट. आपको इनवाइट किया गया. किसमें पार्टी में तो इन्वाइट के साथ सोचना नहीं जैसे इन्वाइट दिख जाए तू लगा दो करना और आप आराम से लगा तू इन्वाइट एक बर्ड आपने और पढ़ा होगा बोष्ट बोष्ट का मतल़ होता है डींगे मारना बड़ी बड़ी फेकना बोष्ट लोट के साथ ओफ डींगे मारना बड़ी बड़ी बात करना मेरे पास बंगला और घाड़ी तुरे पास किया है निलू मेरे पास माँ है सबके पास मां है ठीक है तो आज के सवगए में मा की बार में कुछ नहीं कहें ॅब्यर पढ़े अबşaire है क्या अब यह आस एक आपने आपको क्या होने चाहिए जागरुक होने जैसे गाओं में लोग शुरुबात में डर रहे थे वैक्षिन लगवाने से तो गवर्मेंट क्या करती है अबेर्नेस बढ़ाती है कुछ केम्प लगाती है वहां पर लोग समझा आते हैं कि बाइस से लगवा कोई दिक्कत नहीं है और वैक्षिन से ही हम सुरक्षित हैं तो अबेर्नेस का मतलब होगा जागरुक तो अबेर के साथ क्या लगाते आफ यहां जागरुक से इसका मीने हुआ जागरुक और बी बेर आपने कहीं किसी घर के आगे बोड पर लिखा देखा होगा घर के आगे किसी बोड पर लिखा बिविएर ओफ डॉक्स गुत्तों से सावधान मैं एक बास समझा है कि सावधान लेना अगर कहीं लिखाओ बे-वेर ओफ डॉक्स बोला सार हम तो कुद बहुत बड़ी कुट्ता हैं, कुद भौक नहीं लगें, कैसी हरकत नहीं करना, आजकर एक से डेंजर कुट्ते भी हैं, तो हाँ लेकिन इंसान से बड़ा खतर लाग प्राणी कोई नहीं है, F10, F10 के साथ में, F10 के साथ आप हमेशा फ्रॉम लगाएं, जिसका मतलब त्याग ना या छोड़ना, अगला बड़ प्राउड लखें, प्राउड के साथ में क्या लगातें, और प्राउड का मतलब घमंडी, अभिमानी, और कभी भी प्राउड ही ना लखें, ठीक है, बिजनिस में हो, किसमें हो, बिजनिस में अगर डील हो रही है, तो आपको लगाना इन, और अगर किसी परसन से डील कर पर हो, तो क्या लगाओगे, बिद, तो यहाँ यह परसन को बताएगा, तो डील के साथ दो प्री पोजिशन यूज होंगे, पड़ा था, The man deals space sugar, तो हम प्रसन होना, My mother, please the guest, आपने पैसे बॉइस बनाया था, विर आएगा, क्या आएगा, और यहाँ लिसन के बाद रट रट लो, हमेंसा तू आता, लिसन टू मी, आप लो दिनवार चिलाते न, तो बिलको लिसन के बाद तू, प्रिफर के बाद भी हमेंसा क्या आता, तू आत टेस्ट, ठोर बोकल म्यूजिक, तो यहाँ पर हम क्या लगाएंगे, फोर लगाएंगे, क्योर के साथ हमेशा क्या लगाएंगे, और चार्ज के साथ बित, अगर हम किसी चीज़ से आरोपित होने की बात कर रहे हैं, और यह बहुत अच्छा प्ली पोजिशन, याद रखें मैंने आपको समझाया था, साथियां दो प्रकार की होती है, बैसे धर्म के आधार पर कई प्रकार की हो सकती हैं, लेकिन हमारी इंगलिस में हमने दो साथियां बता हैं, एक तो एकटिब वाइस की साथ यह और एक पैसे वाइस की साथिय हो, तो कोई प्री पोजिशन नहीं लगढ़ाना लेकिन प्यक्स पृषिसन को पढ़ लो है थे न इतने साले वर्ट में को जो चीज आप अप लाइप में दिक्कत नहीं होगी ठीक हो और आप लोगों को मैं फिर एक बार बताना चाहूंगा अगर आपने इससे पहले का वीडियो नहीं देखा तो आप उस वीडियो को जरूर देखने तब आप इस चीज को देखेंगे तो आपको बहुत मज़ा आएगा यहां पर मैंने कुछ एक्जामपल्स लिखे हैं जो बहुत इंपूटेंट कॉस्चन्स हैं जो अकसर एक्जाम में पूछे गए कॉस्चन्स हैं सबसे पहले हम कॉस्चन नंबर बन देखते हैं मैनेजर साइन दा लेटर क्या होता कि जब हम फिक्स प्री पोजिशन की बात करते हैं तो बहां पर ग्रामर के लॉजिक काम नहीं करते जैसे यहां को पहला कॉस्चन लिका दा मैनेजर साइन दा लेटर मैनेजर ने लेटर को sign किया किया दफर्म कैसे किया तो यहां पर आएगा preposition फॉरफ तो अब आप यहां फॉरफ के बारे में हो सकता सोच भी ना रहे हो था manager sign the letter for the fact तो यहां फॉर प्री पॉजिशन आएगा प्लीज राइट अ प्लीज लेटर को लिखिए किस से लिखिए इंक से इस पर मैंने आपको लॉजिक बताया था यहां इन प्री पोजिशन का यूज होगा ठीक है अगर इंक की जगह पर हम पैन पैंसल कुछ लिख देते तो पैन पैंसल इंस्टूमेंट होगा तो यहीं पर हम क्या लिखेंगे विख अगर लिखा औहो तब प्लीज राइटा लेटर इस सपेस पैंट नुच च्छ ही हैसस पीसल लाइकिंग अप यह आख हैंने कुफिशल लेका आयि वर्म मैं अई एंग लिखा यहां पर आपको प्ली को यहां ओगाना होगा होगा टू ही हेस्पेसल लाइकिंग टू म इस पाइट में दिये गए कॉस्टन बहुत इंपोटेंट है एक्जाम की पॉइंट आप इन कॉस्टन को एक बार जरूर पढ़ लिए जो मैंने प्रैक्टिस करवाई प्रैक्टिस सीट को देख लीजे प्लस इन कॉस्टन को पढ़ लो इससे एक्जाम में बहार जाने वाला नहीं पूरा प्रैपर यहीं से आ जाएगा लिए वाज एडमिटिब तो आप यहां लिखेंगे टू आगरा कॉलेज यहां पर पर की प्री पॉज़िशन किया आएगा वाजा एक्वाज को इसमें बताया था आपको जब हम किसकी बात करते हैं टाइम सोर्स की बात करते तो यह केस को बता था है टाइम सोर्च को आर यू नोट असेंब्ड यहां फिक्स प्ली पोजिचन है असेंब्ड के बाद किया लगाते और अरि यू नोट Assembled Of, क्या लिखेंगे? Of, It राहुल इज बीक, अब यहां दो को लिखा है Beak, क्या लिखा? राहुल बीक है, किसमे? इंग्लिस में तो इंग्लिस में Beak है, कोई दिक्कत नहीं आप लगाओगे In, राहुल इज बीक In, इंग्लिस, दूसरा लिखा He is good, तो ऐसी कंडिशन में आपको In नहीं, यहां लगाना At, ठीक है? राहुल राहुल बीक है, बीक के साथ में लग जाएगा बट He is good के साथ में क्या लगेगा? At, क्योंकि वह है इंग्लिस में अच्छा है, मैं आपको इसका भी लॉजिक बता दिया था मैंने कि अगर हम यहां पर In लगाते हैं तो वो क्या हो जाएगा? Perfection को दिखाएगा इसलिए यहां पर At लगाओ He bench space लखनव, तो कोई दिक्कत नहीं है यहां bench आया, तो हम 2 लगाएंगे क्या लगाओगे? He went to Lucknow और यहां यह ट्रेवल सोर्स को दिखा रहा क्या लगाओगे? By car He has been charged इसमें हमने कई बार पढ़ लिया है Charged, बिथे, theft लगाएंगे Next लिका, you should learn आपको learn करने चाएगे, पोएम कैसे? हिरदाय से, दिल से, तो by heart These rules are not applicable के साथ Fixed P position क्या पढ़ा हम लोगों ने? Two These rules are not applicable to your case अगना यह बहुत खतरना question इसको ध्यान देना Army marchage इसमें आप लोगों को पढ़ाया गया Army marchage 1 इसको ध्यान देंगे और यह high school examination में बहुत पूछा गया question है Army marchage 1, its stomach They knew ran the race They knew ran They knew race दोरा किसके दोरा फस्ट आने के लिए तो क्या लेकोंगे पूर फस्ट I have bought a book मैंने book खरीदी क्या खरीदी? 20 रुपिश तो इसमें हमने 4K यूज में पढ़ाया था अगर हम बात करें किसकी duration की इजन की या परपच की आ एक्सचेंज की तो यहां एक्सचेंज ही तो हो रहा जब हम किसी चीज को खरीदेंगे या बेचेंगे तो खरीदेंगे तो पईशा देंगे और वो उसके बदले में हम सामान ले ले तो यहां एक्सचेंज होने की बज़र से अभी पोजिशन लगाएंगे 4K लगाएंगे यहां तक बोलो एक से लेके 15 तक किसी को कोई कंफ्यूजन कुछ पूछना है कोई परिशानी घबराहत चिंता दो खुक दर्द कोई कश्ट है गया पैसन तो इसमें भी हम लोग पढ़ चुके हैं आई है पैसन क्या लगाना है कब इस्ट्रूइवस यह को सचा है यहां पर यह बचन के लिए यूज होगा और आप यूज करोगे कि हम लोगोने पढ़ा है कि अगर हम डील के साथ में का भी सा ना यह था अगर हम बिजनडीमें बात एक टमर की साथ यहां अगर कस त्हिए कि साथ principle कि यहां पर्सटन हैं तो क्या लगा देंगे जिए बनकुल थोड़ा सा कॉंश को ध्यान दें तो तीन चीज़ा पढ़ाएं यहां बैक्ती से सहमत हैं तो प्रपोसर से समय तो फिर हम आए थे एंगरी पर अगर आप भैक्टी से नाराज हैं तो हम लगाएंगे विद और फिर्स्थाव से नाराज है तो टू बहेवियर या कंड़क्ट से नाराज है तो एक्ट यहीं मुश्ट ली केस में सब्दों के साथ परसन होने पर विद ही यूज होता तो आप यहां क्या लगाएंगे अब एंगरी मुझसे नाराज मैं कोई बैकती हूं के नहीं तो बैकती हूं तो क्या आएगा बेद आएगा नेक्स्ट में लिकादा टीचर इच एंगरी स्पेस माई बेहवियर मतलब एक बेहवियर की बात हो गए 22 में लिका आ क्या करें इसमें बिद यहीं हरकत करते हैं जादा तर बच्चे बिद का यूज करते क्योंकि वो समझाए साधी हो रही तो साथ में होगी तो ध्यान रखें अगर यहीं कॉस्चन एक्टिब वाइस में लिखाओ तो नो प्री पोजिशन मैंने पैसे बॉइस में पढ़ा जा साधी होती tão कि साधी पैसे बॉइस की साधी में नो प्री पोजिशन पैसे बॉइस कि साधी henwood टू प्री पोजिशन तो यहां लगाओ गिता वोậy married to shohan, यह हमने made वाले concept बहुत अच्छे से समझे, made में क्या करना है, अगर कोई चीज में transformation नहीं होगा, तो हम made off का यूज करेंगे, transformation हो गया, तो हम from कर, जैसे यहां लेखा this box is made space wood, अगर मैं कह रहा हूँ कि यह box जो है वो बुड़ का बना, इसका मतलब हमें लकडी दिख रही है, transformation नहीं होगा, box को तोड़ दें तो हमें लकडी मिल जाएगी और फिर उसी लकडी से फिर से बॉक्स से बन जागा, transformation नहीं होगा, off लगाओ, ऐसी ring किसे बनी, gold से, तो हमें ring में क्या दिखता है, gold और transformation नहीं होगा, off लगाएंगे, next question कर्डी मेड, space milk, कर्ड किस से बना, milk से बना, अब एक बार milk से कर्ड बन गया, तो आप किसी की वकाद नहीं है कि कर्ड से milk को बना जाए, निकि totally transformation हो गया, तो हमें यहां क्या यूज़ करेंगे, from का यूज़ करें, next लिका petrol is sold, ध्यान रखें, लेमन और सेलिंग, लेमन को बेचाया, 20 रुपीज अग किलो और कुछ इस तरीके से आ जाए, तो हमेशा प्री पोजिशन यूज़ करेंगे, at, क्या यूज़ होगा, last question मैं क्या लगाएंगे, at, guys, I hope यह छोटा सा वीडियो मैंने आप लोगों के लिए बनाया, fixed प्री पो लेमने की मैंने किलो अगे ऑदन 50 राम, लेमने की मैंने के लिए अग, जह हमें आएज रहा जाएंडे यूज़ क stuk일 से वेशालूब करेंद glacier, बने का लेईपे हैं भो travelled से बандacked की से अचेज़ ऊफलेत्या का, लेमने की मैंने की साहते ऑचे हुष्ण चeच absolumentिते हैं है